मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर अनर्गल टिप्पणी करने वाले आरजेडी विधायक पर Lalu Prasad Yadav एक्शन मोड में आ गए हैं। Sudhakar Singh को लेकर शोकॉज Notice जारी कर दिया गया है। आपको बता दें कि बिहार में सत्ता में सहयोगी राजद ने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ बयानबाजी के मामले में अपने विधायक Sudhakar Singh को Notice भेजा है। मंत्री पद से हटाए जाने के बाद Sudhakar Singh लगातार नीतीश कुमार के खिलाफ मोर्चा खोले हुए थे। आरजेडी ने Sudhakar Singh से 15 दिन में जवाब मांगा है। राजद ने भेजे Notice में कहा है कि आपने गठबंधन धर्म का मर्यादा का बार-बार उल्लंघन किया है। राजद के अधिवेशन में प्रस्ताव पारित हुआ था कि गठबंधन के मामलों में सिर्फ Lalu Prasad Yadav के अलावा TejashwiYadav ही बयान दे सकते हैं, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। आप उन तमाम नियम कानून को ताक पे रख के लगातार नीतीश कुमार पर बयानबाजी करते रहे। आपके बयान लगातार उन ताकतों को बल देते हैं जो संविधान को रौंद कर न्याय, सौहार्द और समानता की पैरोकारी को समाप्त करना चाहते हैं। आपके बयान देश, प्रदेश और राजद के एक बड़े वर्ग को आहत कर रहे हैं। इसीलिए राजद विधायक Sudhakar Singh की महागठबंधन सरकार और सीएम नीतीश कुमार पर लगातार निशाना साध रहे थे। उन्होंने खगड़िया में जनसभा के दौरान एक बार फिर से हमला बोला। Sudhakar Singh ने कहा कि बिहार में न्याय का शासन नहीं चल रहा है, बल्कि लूट का ऐसा मॉडल बना है जिसे जांचना पुलिस के बस की बात नहीं है, क्योंकि लूट का मॉडल सत्ता संरक्षित है। पूर्व कृषि मंत्री ने कहा कि जदयू भले ही एनडीए से अलग हो गई हो, लेकिन जदयू का बीजेपी से मोहभंग नहीं हुआ है। अभी भी बीजेपी के लाइन पर ही जदयू चल रही है। तो जदयू के मंत्री से लेकर बड़े-बड़े नेता रामचरितमानस प्रकरण में बीजेपी का भाषा बोल रहे हैं। अब राजद भी एक्शन मोड में है। राजद ने शोकॉज Notice जारी कर दिया है अपने विधायक Sudhakar Singh पर और 15 दिनों में जवाब मांगा है और कहा है कि जो कुछ भी आपने कहा है, क्यों कहा है, उसका जवाब दीजिए। क्योंकि याद है वो दिन जब दिल्ली के अधिवेशन में यह प्रस्ताव पारित हुआ था कि गठबंधन के किसी भी मुद्दों पर आरजेडी से अगर कोई बयान देता है तो सिर्फ Lalu Prasad Yadav और TejashwiYadav ही होंगे, उसके अलावा कोई भी बोलता है तो पार्टी लाइन नहीं माना जाएगा। बावजूद भी आप नीतीश कुमार पर लगातार अनर्गल टिप्पणी करते रहे, आप उन ताकतों को मजबूत करते हैं अपने बयानों से जिसके खिलाफ महागठबंधन बनी है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं आप भारतीय जनता पार्टी के इशारे पर जो है वो, अ, प्लांट किए गए हैं। क्योंकि TejashwiYadav ने कहा था कि जो भी इस तरीके की बातें करता है यानी कि भारतीय जनता पार्टी को समर्थन करता है। सीधे सीधे तेजस्वी ने बीजेपी का एजेंट बताया था और कहा गया था कि खरमास बाद RJD विधायक पर कार्रवाई होगी, खरमास खत्म। और राजद ने Notice जारी कर दिया कि आप कारण बताइए आखिर क्यों आपने नीतीश कुमार पर बयान दिया, जब पार्टी ने तय किया था कि Lalu Prasad Yadav और तेजस्वी यादव के अलावा कोई भी नेता नीतीश कुमार या गठबंधन के किसी भी मामलों पर कोई सवाल या फिर कोई बात नहीं कहेगा, तो फिर आप होते कौन हैं जो बयान आपने दिया है। इसलिए पंद्रह दिनों के अंदर आपको अपना जवाब अपने सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav को भेजना है।